बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गाँव में रहने वाला एक छोटा सा बच्चा था, जिसका नाम Arjun था। Arjun एक सपनों की दुनिया में खोया रहने वाला बच्चा था और उसका सबसे बड़ा सपना था कि वह एक दिन आकाश में उड़ सके। एक दिन जब वह अपने गाँव के किनारे बालू की चट्टानों पर बैठकर आसमान को देख रहा था, तो एक चमकती हुई तारा उसके पास गिरी। तारा ने बोला,
Arjun, मैं तुम्हें एक आकाशीय यात्रा पर ले जाने के लिए तैयार हूं।
Arjun की आँखों में आश्चर्य की किरणें खिल गईं और उसने हाँ में सिर हिलाया। अगले क्षण Arjun के चरणों के नीचे सफेद पंख आ गए और वह आकाश में उड़ने लगा। उसने देखा कि उसके आसपास सुंदर बादल और आकाश में चमकते हुए तारे हैं। वह आकाश में बड़ी ऊंचाई तक पहुँच गया और वहाँ एक आकाशीय राजा उसका स्वागत करता है। राजा ने कहा,
Arjun, तुम्हारी साहसी उड़ानों ने हमें बहुत प्रभावित किया है। हम तुम्हें एक आकाशीय यात्रा की अनूठी रहस्यमयी दुनिया दिखाएँगे।
Arjun ने राजा के साथ मिलकर आकाश में एक यात्रा की शुरुआत की। वहाँ देखा कि आकाशीय पर्वत बादलों के बीच छूने के लिए उपलब्ध थे और वहाँ के चमत्कारी दृश्यों का आनंद लिया। एक दिन जब उसने एक आकाशीय झील पर राजा के साथ सैर की, तो वह एक रहस्यमय द्वार खोलने में लग गया। द्वार को खोलते ही उसने देखा कि वह किसी और दुनिया में पहुँच गया है, जहाँ एक अद्वितीय देश बसा हुआ था। वहाँ के लोग बहुत ही सजीव और सद्भावना से भरे हुए थे। वह लोग Arjun को अपना समझकर उसका स्वागत किया और उसे अपने अनूठे और सुंदर संस्कृति के साथ मिलजुल कर रहने का आमंत्रण दिया। Arjun ने देखा कि वहाँ के लोग एक दूसरे के साथ मेलजोल कर रहे थे और उनके दिल से एक दूसरे के साथ मित्रता थी। वह लोग एक दूसरे की मदद करते थे और एक साथ मिलकर अपने गाँव को और भी सुंदर बना रहे थे। Arjun ने इस दुनिया की अनूठी और सभी को समृद्धि और सुख शांति से भरी जीवन जीने की कला सीखी। एक दिन जब उसने अपने आकाशीय सफर का समापन किया और अपने गाँव में लौटा, तो उसके आँखों में वही चमक थी जो उसने सफर करते समय पहले देखी थी। Arjun ने गाँव वालों से अपने अनुभव का साझा किया और उन्हें सिखाया कि एक सुंदर जीवन जीने के लिए हमें दूसरों के साथ मिलकर काम करना चाहिए। इसके बाद उसने गाँव को और भी बेहतर बनाने के लिए सभी को प्रेरित किया और उनके साथ मिलकर एक बड़े परिवार की भावना का हिस्सा बना दिया। आप भी सुनने वालों, यह सुंदर कहानी से सीखें कि हमें दूसरों का सम्मान करना, मित्रता को महत्वपूर्ण बनाए रखना और साथ मिलकर अपने सपनों को हकीकत में बदलना चाहिए। और इसके साथ ही हम इस कहानी को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।